वेल्कम तो माई चैनल, स्कूल फैलो क्लासी, आजम सोल करेंगे, स्लिक्स क्लास का मैस, MLA गर्माल की बुख है, लर्निंग मैथमेटिक्स, इसका चेप्टर 3 है, प्लेइंग विद नंबर्स, एक्सरसाइज 3.1 का, कॉस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट में है, state whether the following statements are true or false, है मैं true false बताने, ठीक है, पार्ट इसके कई पार्ट है, step by step सारे पार्ट करते हैं, the sum of 3 odd numbers is an even number, यह true है या false है, इसको करके देख लेते हैं, 3 odd number, 3, 5, 7, यह odd number है, इनको अगर प्लस करते हैं, 7 और 5, 12, 12, और 3, 15, तो इस question में क्या बोला गया है, कि 3 odd number का sum even होता है, तो यह क्या है, even नहीं आया है, यह तो odd आ गया, ठीक है, तो यह हो गया, false, ठीक है, अब करते हैं इसका second part, the sum of 2 odd numbers, and 1, 2 odd number देखो, 2 odd number, और एक even number, यह 2 odd number है, और यह even number है, इनका sum यह बोलता है, हमेशा, the sum of 2 odd number, and 1 even number, is an even number आएगा, तो यह क्या आगया, even number आगया, तो it means, यह true है, ठीक है, second का है, true, अब करते हैं इसका part third, third में है, the product of 2 even number, is always an even number, दो even number का product, अब 2 even number, 2 और 4, दोने even number है, इनका product मितलब, अगर multiply करते हैं, 4, 2, 4 जा, 8 या 4 जा, 8 एक ही बात है, तो क्या आएगा, हमेशा even number आएगा, तो यह भी क्या आगया, even आगयो है, अब आते हैं, fourth में, fourth में है, the product of 3 odd number, 10 odd number, 5, 3, 5, 7, 10 odd number है, अगर इनका हम product निकालते हैं, 3, 5 जा 15, और 15, 7 जा 105, तो क्या आया, the product of 3 odd number, is an odd number, यह क्या है, और नंबर यह है, तो इसका मतलों क्या है, it means यह भी true है, अब है इसका, इसका fifth part, fifth में है, if an even number is divided by 2, the question is always an odd number, अगर किसी number को 2 से divide किया जाए, तो जो question मिलेगा, क्या वो हमेशा odd number मिलेगा, तो चली करके देख लेते हैं, किसी भी even number को, 6 even number है, अगर 2 से divide करते हैं, तो 2, 3 जा, 6, यह तो मिल गया odd number, बट यह कहरें क्या हमेशा, अगर हम यह 10 क्या है, even number, इसको 2 से divide करेंगे, तो 2, 5 जा, 10, यह भी odd मिल गया, और अगर हम 4 को, 4 यह एक even number है, और इसको 2 से करेंगे, तो 2, 2 जा, 4, यह even मिल गया, यह odd मिला, तो यह जरूरी नहीं है कि question हमेशा odd मिले, तो यह क्या हुआ, false है, क्योंकि हमेशा odd नहीं मिलेगा, कभी even भी मिल सकता है, और कभी odd भी मिल सकता है, understood, all prime numbers are odd, क्या सभी prime numbers odd होते हैं, सभी prime numbers odd नहीं होते हैं, क्यों, क्योंकि 2 भी prime number होता है, 2 को छोड़के, बाग की सारे prime number odd होते हैं, तो यह false है, अब है, 7th, all even numbers are composite, क्या सारे even numbers composite होते हैं, क्या होते हैं, composite number वो होते हैं, जीके 2 से ज्यादा factor होते हैं, वैसे तो even number 0 को छोड़के, 2 से जो कम है, 0 भी एक even number होता है, क्योंकि किसी के last में 10 है, 20 यह है, 0 है, तो वो होता even number, अगर हम 0 को छोड़ दे, तो बाग की तो सारे even number composite होते हैं, लेकिन अगर 0 को मिलाओगे, तो नहीं होते हैं, इसलिए यह भी false हैं, ठीक है, प्राइम numbers के factor नहीं होते हैं, प्राइम numbers के factor नहीं होते हैं, factor O other than, किसको छोड़ के 1, और number itself को छोड़ के, तो यह है true, ठीक है, 10, 2 consecutive numbers cannot be both prime, 2 consecutive numbers prime नहीं होते, यह कह रहा है, देखते हैं, 2 consecutive, consecutive होता हैं, लगाता, consecutive prime number, फिर 5 है, फिर 7 है, फिर 9 है, फिर 11 है, यह सब क्या है, prime number है, 2 है, तो यह तो दो लगाता हो गए, हो सकते हैं, तो यह क्या है, यह गलत बोल रहा है, यह true है, दो नो prime हो सकते हैं, यह भी prime है, यह भी prime है, ठीक है, 2 prime numbers are always co prime number, 2 prime number, हमेशा co prime numbers होते हैं, yes, यह भी true है, Thank you and thanks for watching.